नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज हम जानेंगे Jubilant FoodWorks के बारे में थोड़ी सी फंडामेंटल्स और टेक्निकल चार्ट्स। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Jubilant FoodWorks क्या करता है? एक फ्रेंचाइज है क्विक सर्विस रेस्टोरेंट बिजनेस में, मेजर ब्रांड है इसके पास Domino's Pizza and Dunkin Donuts, majority हिस्सा आता है Domino's Pizza से। मार्केट कैप देखते हैं, छत्तीस हज़ार चार सौ बीस करोड़ का हाई बनाया था, recent high fifty two week high है फाइव एट्टी सेवन, अभी है फाइव फिफ्टी टू पर। लो बनाया था फोर ट्वेंटी वन का, तो मोमेंटम में है, नीचे से अच्छा रिकवर किया है, देखेंगे। डेट भी है चार हज़ार करोड़ का, इसको भी देखेंगे। तो चलिए सीधा चार्ट पे चलते हैं। चार्ट पे हम जैसे हम देख रहे हैं कि नीचे यहाँ से अगर आप देखो, एक ये इसने बॉटम बनाया था, यहाँ से इसने रिकवरी शुरू की है, तो यहाँ से आप देखो तो ऑलमोस्ट अट्ठाईस तीस परसेंट ऊपर जा चुका है। देखने वाली बात क्या है कि लगातार हायर हाई बना रहा है, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, और फिर उसके बाद मूवमेंट पॉजिटिव है, बिल्कुल है, लेकिन ऐसे ही लोअर लो लोअर हाई बनाते हुए नीचे आया था, यहाँ से रिकवर किया है। ये एक सपोर्ट है, अभी हम इसको लॉन्ग टाइम फ्रेम में देखेंगे तो दिखाई देगा। लेकिन एक ये भी एक ट्रेंड लाइन है, ये भी कहीं से आ रही है, इसको भी ध्यान देना, तो इसके बहुत पास में है ये। और यही इसका जो आप देखोगे फिफ्टी टू वीक हाई था वो भी यहीं करीब था, फाइव सेवेंटी फाइव एट्टी के बीच में। तो यहाँ पर एक रिस्क ज़रूर है, तो बहुत ही कॉशियसली मूव करेंगे, बहुत ही कॉशियसली देखेंगे इसको। थोड़ा सा इसको स्क्रॉल करते हैं, तो हम इसको पहले भी एक्चुअली ट्रेड कर चुके थे, तो अगर आप आपने हमारा पुराना वीडियो देखा हो तो अच्छी बात है। वीकली फॉर्मेट में लगा देते हैं ताकि हमको ईजिली देखने को मिले, हम समझ पाएँ अच्छे से। तो अगर आप वीकली बेसिस पे लगाओगे देखोगे कि काफ़ी ऊपर से देखिए नौ सौ छब्बीस से यहाँ स्टॉक स्प्लिट हुआ था एक्चुअली, उसके बाद नीचे आया था और देखिए लगातार लोअर लो लोअर हाई बना रहा था। यहाँ इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का एक फॉर्मेट था, इसको ट्रेड करने के लिए हमने आया था कि यहाँ से ब्रेकआउट रिटेस्ट और मूव करेगा, और यही टारगेट उसका ऑलमोस्ट रीच हुआ था। रेजिस्टेंस था यहाँ पे और रेजिस्टेंस ने फेस किया और वापस नीचे आ गया। इस पॉइंट पे इसका सपोर्ट है, रेजिस्टेंस था पहले सेम चार सौ अठारह पे। अभी हमने देखा था कि फिफ्टी टू वीक लो जो था वो चार सौ इक्कीस था, तो फिर इसके पास से वापस गया है, अब ये वापस ऊपर जा रहा है। वीकली टाइम फ्रेम पे आप देखोगे ना तो ये लगातार लोअर लो लोअर हाई ही बना रहा है। हालांकि आप कह सकते हो कि डबल बॉटम बनाया है क्योंकि सेम बॉटम है, बट इसका हाइट जो है, जो हाई है इसका, वो भी नीचे होता जा रहा है। अनटिल अनलेस ये 571, आप 575 लेकर चलिए, 575 को वीकली बेसिस पे नहीं ब्रेक करता तब तक इसमें ट्रेड नहीं करेंगे, नहीं करना चाहिए। ये ऐसा चार्ट कह रहा है, ऐसा मेरी analysis कह रही है। क्या मेरे कहने पे बेचने पे करना है? बिल्कुल नहीं, ना मेरे कहने पर खरीदना है, ना मेरे कहने पे बेचना है। इनफैक्ट किसी के भी कहने पे या खरीदना बेचना नहीं है, आपको अपनी analysis करनी है, दूसरों की analysis की हेल्प लेके। Jubilant FoodWorks मेरे पास बहुत टाइम से है, मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हूँ, तो इसमें मेरा सेल्फ इंटरेस्ट ज़रूर है। अभी हम देख रहे हैं कि जो वॉल्यूम है वो हमको क्लियरली दिख रही है कि यहाँ पे बाइंग इंटरेस्ट बनता जा रहा है, लगातार वॉल्यूम इसमें बनती जा रही। डिक्रीज का कारण क्या था? महंगाई, चाहे फ्रीजिंग कॉस्ट हो, गैस कॉस्ट हो, सब्जियों की कॉस्ट हो, आटा, मैदा, इस सब का दाम महंगा था। अभी कुछ कम हुआ है, लेकिन अगेन फिर राइज करने को जिस तरह हिसाब से गर्मी है फिर से बढ़ता जा रहा है। तो एक इन्फ्लेशन का इसमें हमेशा इसमें एक हैंगओवर बना रहता है और फिर फिर से वापस आने के करीब है। तो इसको बेयर मिनिमम 575 या आप इसका प्रीवियस हाई ले लो 580, उसके ऊपर जाने पे ही ट्रेड करेंगे। यहाँ से जिसने स्विंग करना था, मेरे जैसे कुछ लोगों ने स्विंग किया होगा, थोड़ा सा रिस्क लेके वो प्रॉफिट बुक करेंगे यहाँ पे। और इस पॉइंट पे आके रेजिस्टेंस मिलने के पूरे चांस है। यहाँ पर हो सकता है कि थोड़ा सा नीचे जाए, अगर इसको ऊपर जाना है तो एक लोअर, एक हायर लो बनाएगा, फिर एक हायर हाई बनाएगा। ऐसा मेरा प्रेडिक्शन है कि अगर इसको ऊपर जाना होगा तो इसी तरीके से जाएगा। यहाँ पर रेजिस्टेंस जरूर मिल सकता है, तो हम इसको जरूर देखेंगे। आप कहोगे कि ये ट्रेंड लाइन जो है कैंडल्स को ब्रेक कर रही है, तो कभी-कभी चलता है। आपको देखना होता है कि कहाँ टच पॉइंट्स आ रहे हैं और कहाँ पे एक रेजिस्टेंस मिल सकता है। वर्टिकल भी है और स्लांटी भी है और हॉरिजॉन्टल भी यहाँ पर रेजिस्टेंस है। तो पुराना हमने अपना analysis देखा, वहाँ हमने प्रॉफिट बुक किया था, तो एक रिस्की ट्रेड हो सकता है, लेकिन इसीलिए हमें बहुत कॉशनली इसको बुरे करना है। अभी भी ऊपर थोड़ा सा मूव है और इसमें इंटरेस्ट भी बन रहा है, वो भी देखेंगे आगे चल के। मूविंग एवरेज का भी इसमें इंपॉर्टेंट रोल है और M A C D R S I का भी इसमें इंपॉर्टेंट रोल है। तो एक काम करते हैं, सीधा उसी में चलते हैं, आ, देख लेते हैं क्या कहना चाह रहा है। अगर आप डेली बेसिस पर अगर आप मूविंग देख मूविंग एवरेज देख रहे हो तो 50 डेमा ने कट कर दिया है 100 डेमा को और 200 को भी कट कर दिया। तो कायदे से देखें तो गोल्डन क्रॉसओवर इसमें आ चुका है, लेकिन हमने जिस तरह से देखा कि रिस्क क्या है, अगर आप आर एस आई देखोगे तो आर एस आई नीचे से आप देखो कहाँ पहुँच चुका है। इस लेवल से डेली बेसिस पे जो आर एस आई होता है 73 72 के आसपास, यहाँ से इसमें रेजिस्टेंस इसको मिलता है और ये वापस वहाँ पहुँच चुका है। अगर आप एम ए सी डी देखोगे ना, यहाँ पे बहुत मेजर इशू है, जो नीचे से मोमेंटम आया था वो इतना शार्प था कि वो अभी भी ऊपर ही है, बट वो बहुत ज़्यादा ऊपर पहुँच चुका है, थोड़ा सा कूल ऑफ होने के चांस है। अगर आप देखोगे तो जो हिस्टोग्राम्स हैं वो भी बहुत छोटे-छोटे बन रहे हैं, उतने मेजरली नहीं बन रहे। डेली से जैसे आप इसको वीकली बेस पे कन्वर्ट करोगे ना, तो यहाँ भी आपको देखने को मिलेगा कि, कि जो मूविंग एवरेजेस की लाइन है वो 50 वीकली एक्सपोनेंशियल है, वो 200 को नीचे से कट कर रही है, या कह सकते हैं उसी का सपोर्ट लेके ऊपर जा रही है। तो वीकली बेसिस पे मोमेंटम है, लेकिन हमको पता है कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है, तो फाइव ये हमको हमने ध्यान देना है। वीकली बेसिस पर आरएसआई क्या कह रहा है, देखिए आरएसआई क्या कह रहा है, वो यहीं से पिछली बार वापस गया था, लेकिन इससे पहले भी ऊपर जा सकता है। वीकली बेसिस पर कैंडल स्लो मूव करती हैं, याद रखना। 76 के आसपास जा सकता है। M A C D, R S I दोनों बहुत ही पॉजिटिव है। नीचे से आ, एक एक कट मिल रहा है इसमें, एक एम ए सी डी लाइन को एक अच्छा सॉलिड ग्रीन कैंडल्स देखने को मिल रही है, ग्रीन हिस्टोग्राम्स देखने को मिल रहे हैं, ये बहुत ही पॉजिटिव है। अगर इसमें एक फिर इसमें सस्टेन कर लिया इसने, एक ऐसा लंबा सा यहाँ पर जिस तरह यहाँ बना है, या पिछली बार जब इसमें ग्रीन आया था देखिए इस तरह से बनेगा, तो एक वीकली बेसिस पर एक बहुत अच्छा मूव होगा। तो हमको कॉशियसली मूव करना है और बिल्कुल ध्यान देते मूव करना है। अगेन कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं। आ, आप देखोगे Jubilant FoodWorks को तो अभी अभी इन्होंने नोटिफाई किया था कि इन्होंने India में 2000 स्टोर ओपन कर लिए।
बहुत पुरानी न्यूज़ नहीं है, इसी महीने की है, जून 10 की है, तो एक इसमें एक अच्छी बात है। लेकिन जैसा कि हमने कहा इसमें इन्फ्लेशन का रिस्क जरूर बना हुआ है। अगर आप इसमें इन्वेस्टर्स देखोगे ना तो प्रमोटर्स ने तो कुछ भी नहीं बेचा है, वो 41.94 से 41.94 पे है। हालांकि एफ I S forty one से घट घटते हुए लगातार वो सेलिंग ही करते जा रहे हैं और 23.24 पे आ गए। इसके उलट अगर एफ I S बेच रहे हैं तो डी I S by करेंगे तो डी I S by करें। इसमें भी हमेशा की तरह वेरिएबल सिचुएशन रहती है। S B I focus for देखो 4 से 8% हो चुके हैं लास्ट क्वार्टर में। एस बी I को देखोगे तो ये भी हल्का हल्का इन्होंने बढ़ाया, 2.14 से शुरू किया था, अब देखिए 2.56 पर आ चुके हैं। एल I C भी बढ़ा रही है, तो कोई बढ़ा रहा है कोई बेच रहा है, सबकी स्ट्रैटेजी अपनी होती है, आपको अपनी स्ट्रैटेजी देखनी है। पब्लिक भी इसमें जुटी हुई है, वो 5 से बढ़ के बढ़ते हुए 10 पहुंची थी, अब थोड़ा सा ऊपर वहीं पे ऑलमोस्ट स्ट्रगल कर रही है 9 7 8। तो इस बात को हमें ज़रूर ध्यान देना है कि थोड़ा सा रिस्क है, थोड़ा सा इसमें इंटरेस्ट है, तो हमको देख के रखना है, हमको अपने लेवल्स याद होने चाहिए। आप वीकली बेस पर इस तरह से एक ड्रॉ कर लेना, फिर देखना। मंथली बेस पर भी आप इसको देख सकते हो, तो देखोगे कि मंथली बेस पे भी आपको क्लियरली दिख रहा है कि ये लोअर लो लोअर हाई बना रहा है, लेकिन again same double bottom type बन रहा है। तो अगर वीकली बेसिस पर डबल बॉटम बना तो कुछ इस तरह बनेगा यहाँ पे। इसके लिए इसको इस लाइन पर टच करना होगा 620 पर, और अगर इस लाइन पर टच कर लेगा तो ये जो हाइट है इसी को आप ऊपर प्लेस कर दोगे, यही इसका टारगेट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमने रफली ड्रॉ किया है 620 का, मंथली बेस पे वो वापस अपने ऑल टाइम हाई के पास पहुंच जाएगा 845 के आसपास। लेकिन अगेन वीकली और मंथली बेस पे कैंडल मूव स्लो करती है, मंथली पे तो बहुत ही स्लो करती है। अल्ट्रा पेशेंस की आपको ज़रूरत है। पॉज कर लीजिए, अच्छे से ड्रॉ कर लीजिए, उसके बाद आप अपनी एनालिसिस करिएगा। अगेन वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।